आजे जो लोग आरोप लगा रहे हैं वो जाने कि क्यों आरोप लगा रहे हैं कि इन तक्षों क्या धार पर लगा रहे हैं हम लोग तो नहीं देख रहे हैं कि वीमार है वो तो चलते फिरते स्वस्त दिख रहे हैं तो जब गुजरात नहीं सकाम्याब हो पाया जो महत्मा गां सबसे पहले आप राजद विधायक सुधाकर सिंग ने सराब बंदी कानून पर सवाल सबसे पहले आप राजद विधायक सुधाकर सिंग को ही सुनिए सदन के अंदर जो कुछ हुआ सबने देखा आपने बताया कि सबने देखा इस पर टीपर टीपनी करना उचित नहीं है सब जानता है नितीश कुमार क्या बदले-बदले सच में लग रहे हैं कि मुख्यमंत्री जी के बारे मेडिया रोज उन से मिलते जूलती है कोई दिन नहीं है जो मेडिया से रूबरू नहीं उनके आप कोई चीजों में बदलावाया होगा तो आप ब्यहतर समझते हैं हम लोगों से तो कभी-कभी बिधान सभाय सत्र चलता है तीन-चार महिने प करते हैं चैकर सब्सक्राइब अडर्ण सम्हार जीज में आप लोग एक साथ होते हैं एक साथ आवाज बुलंद करते हैं क्या लगता है तो पुलिक डोमेन में उसका ब्याख्या करने की ज़रूत हैं भी मार मुखमंत्री तप्वलों सबगे शांति वभीपश सवाल उठा रहे हैं रहा है कि गुजराथ मोडल मुझे नहीं मालूम गुजराथ एक मौडल था कि प्रोहबिटेशन के बाद भी सराव वहां मिलती है तो जब गुजरात नहीं सकामियाब हो पाया जो महत्मा गांधी की जो कर्म जन भूम भी है कर्म भूम भी है तो पिहार में भी बहुत आसान नहीं है यह मैंने करता कि सरकार को क्या घाटा नाफा है लेकिन एक बात है कि समाजी में एक तरह की माफिया तक तो खड़ा हो रहे हैं जो अवैद सराव शेक लाखो हजारों हजार करोड अर्जित करके वह समाजी को राइनितिक जीवन में स्तच्छेप कर रहे है ऐसे माफिया तंत्र विहार में नौ भुरे और जो सराव पी की जो मौत ह हो रही है जहरुली इस तरह की मौत नौहों इसके लिए सरकार को गंभीव चिंतन करना चाहिए और बदलाव क्या हो सकता है तो आपने सुना सुदाकर सिंग को असपस रूप से कहते नजर आ रहे हैं जहरुली सराब से मौते लगतार हो रही है और सरकार चैन की नींस होई ह सोचना होगा विचार करना होगा तबदीलियां करनी होगी सराब बंदी कानून पर बड़ा सवाल खड़ा कर रहे हैं राजद विधायक सुदाकर सिंग देखे इससे पहले जितरा मांची लगतार सराब बंदी कानून पर बोलते रहे हैं और अब राजद के विधायक भी ख